नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग ज्ञान बिंदु के द्वारा निकाला गया बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच है, इसमें डेढ़ सौ प्रश्न दिया हुआ है। सारे प्रश्नों को डिटेल सॉल्यूशन किया गया है, तो आप इसे पूरा जरूर देखें, काफ़ी अच्छे प्रश्नों का संग्रह है। तो आइए शुरू करते हैं सबसे पहले पहला प्रश्न से। निम्न में से कौन सा अस्थि रोग है? निम्न में से कौन अस्थि रोग है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, ऑस्टियोमलेशिया एवं रिकेट्स, ऑस्टियोपोरोसिस एवं संधिशोथ। ये सभी रोग जो है वो अस्थि रोग है, यानी हड्डी का रोग है। शरीर में विटामिन डी की कमी से यानी कैल्शियम की कमी से स्त्रियों में अस्थि मृदुता यानी ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग हो जाता है तथा जबकि बच्चों में इसके अभाव के कारण सूखा रोग यानी रिकेट्स हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस किसे कहते हैं? तो ऑस्टियो का अर्थ होता है अस्थि तथा पोरस का मुलायम या छिद्रित होता है। इसका मतलब हुआ कि ऑस्टियोपोरोसिस अस्थि ढांचे का ऐसा रोग है जिसमें अस्थि सघनता के कम होने पर अस्थि मज्जा की संरचना के हाथ से हड्डियां कमजोर हो जाती है तथा इनके टूटने का खतरा बढ़ जाता है। और संधि शोध क्या है? तो एक अथवा अनेक संधियों की शोध संधि शोध कहलाता है। यह किसी भी आयु के व्यक्ति में पाया जा सकता है, परंतु सामान्यतः प्रौढ़ एवं वृद्ध व्यक्तियों में अधिक होता है। नेक्स्ट देखते हैं कि किस राज्य के कंबम अंगूर को जीआई टैग दिया गया। कंबम अंगूर को जीआई टैग मिला है और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु राज्य के लिए जीआई टैग मिला है कंबम अंगूर का। मानव विकास रिपोर्ट किस संगठन द्वारा प्रकाशित की जाती है? मानव विकास रिपोर्ट, और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, यूएनडीपी के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित अपनी पहली रिपोर्ट मानव विकास रिपोर्ट में मानव विकास सूचकांक की संकल्पना प्रस्तुत की। नेक्स्ट है, एक निश्चित कूट भाषा में यदि फरवरी को मार्च कहा जाए, मार्च को अप्रैल, अप्रैल को जून कहा जाता है, जून को सितंबर, सितंबर को नवंबर कहा जाता है, तो किस माह में दिनों की संख्या सबसे अधिक है? तो जो इसमें दिया हुआ है उसमें सबसे ज़्यादा जो है वो मार्च में है और मार्च को अप्रैल कहा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अप्रैल। निम्नलिखित में कौन सा देश ताइवान को अपने क्षेत्र का हिस्सा मानता है? ताइवान को अपने क्षेत्र का हिस्सा मानता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चीन मानता है। चीन ताइवान को अपने क्षेत्र का हिस्सा मानता है। उन्नीस सौ उनचास के गृह युद्ध के बीच चीन और ताइवान अलग हो गए थे। चीन ने एक देश दो प्रणाली के रूप में जाना जाने वाला एक सूत्र सामने रखा, जिसके तहत ताइवान द्वारा चीन में पुनर्मिलन को स्वीकार करने पर महत्वपूर्ण स्वायत्तता दिए जाने का प्रावधान था। ताइवान ने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा केंद्र राज्य संबंध से संबंधित नहीं है? कौन सा एक केंद्र राज्य संबंध से संबंधित नहीं है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, गाडगिल आयोग। गाडगिल आयोग केंद्र राज्य संबंध से संबंधित नहीं है। यह पंचायती राज संस्थाओं को प्रभावकारी बनाने हेतु गठित की गई है। और बाकी जो राजमन्नार आयोग, पुंछी आयोग और सरकारी आयोग है, ये सभी संबंधित है केंद्र और राज्य के से।
नेक्स्ट है, अलग शब्द का चयन कीजिए, इन चारों में से सबसे अलग कौन है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? तो ए, पीतल। पीतल एक मिश्र धातु है, जबकि अन्य सभी जो है ये धातु है, तांबा, लोहा, चांदी, ये सब धातु है। मालाबार अभ्यास का कौन सा संस्करण 21 अगस्त 2023 को ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर संपन्न हुआ? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पे। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह सत्ताईसवां संस्करण था। यह अभ्यास में भारतीय नौसेना, रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना, जापान समुद्री आत्मरक्षा बल और अमेरिकी नौसेना के जहाज़ों, पनडुब्बियों और विमानों की भागीदारी शामिल है। अगला प्रश्न है कि ओटावा किस देश की राजधानी है? ओटावा, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कनाडा के राजधानी है ओटावा। अगर हम बात करते हैं स्वीडन के, तो स्वीडन के राजधानी कहाँ होगा? तो स्टॉकहोम, स्टॉकहोम। और अगर हम बात करते हैं क्यूबा, तो क्यूबा की राजधानी कहाँ है? तो हवाना है। और नीदरलैंड की राजधानी कहाँ है? तो एम्स्टर्डम है। कहाँ है? एम्स्टर्डम है। नेक्स्ट है, किसी भिन्न और उसके व्युत्क्रम का योग दो पूर्णांक पच्चीस बटा छियासठ है। किसी भिन्न और उसके व्युत्क्रम, अगर माना कि भिन्न पी बटा क्यू है तो उसके व्युत्क्रम क्या होगा? क्यू बटा पी है। और दोनों का योग कह रहा है पी बटा क्यू प्लस क्यू बटा पी बराबर कितना? दो पूर्णांक पच्चीस बटा छियासठ। जब इसे हम सोल्व करेंगे तो आएगा P square plus Q square बटा पी क्यू बराबर एक सौ संतावन बटा छियासठ। यानी पी क्यू बराबर नीचे नीचे को अगर इक्वेट करके देखेंगे तो इसमें कौन सा वैल्यू सेटिस्फाइड होता है? तो पी बराबर ग्यारह और क्यू बराबर छः अगर रखते हैं तो समीकरण संतुष्ट हो जाता है। तो सबसे बड़ी संख्या जो हो जाएगा वो हो जाएगा कितना? ग्यारह बटा छः। तो इसका जो सही आंसर हमारा पास आ जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? तो डी, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह बटा छः ये है, तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, उस विकल्प को चयन कीजिए जो तीसरे शब्द में उसी प्रकार संबोधित है, संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले से है। चलिए, कुत्ता, कुतिया और घोड़ा के बाद क्या होगा? तो कुत्ता का स्त्रीलिंग है कुतिया है, तो वैसे ही घोड़ा का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो घोड़ी होगा। आंसर हो जाएगा बी। फ़ारेनहाइट पैमाने में हिमांक तथा भाप बिंदु के बीच की दूरी को कितने बराबर भागों में बांटा गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 180। फ़ारेनहाइट पैमाने में हिमांक तथा भाप बिंदु के बीच की दूरी को 180 बराबर भागों में बांटा गया है। प्रत्येक भाग को एक फ़ारेनहाइट कहते हैं। फ़ारेनहाइट पैमाना पर हिमांक को 32 डिग्री फ़ारेनहाइट तथा भाप बिंदु को कितना 212 डिग्री एफ अंकित किया जाता है। फ्रेमेंटल बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? फ्रेमेंटल बंदरगाह, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया में। फ्रेमेंटल बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो वो स्थित है ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है, उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों को सही क्रम को प्रतिनिधित्व करता है, जैसा कि वह एक अंग्रेजी शब्दकोश में दिखाई देंगे। तो आइए देखते हैं सही क्रम क्या होगा। तो सबसे पहले जो होगा उस कॉम्पैनियन होगा, उसके बाद दूसरा में जो होगा एक कैम्प फोर होगा, इसी तरह वर्ड होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी।
कौन सा देश हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला दूसरा देश बन गया? हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। चीन हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का तीसरा दूसरा देश बन गया। दुनिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन जर्मनी में शुरू की गई थी। जर्मनी में हाइड्रोजन ट्रेन एल्स्टॉम द्वारा बनाई गई है। एल्स्टॉम फ्रांस की रेल परिवहन कंपनी है। इस ट्रेन की एक बार 1000 किलोमीटर तक जा सकती है और इसकी अधिकतम गति 140 किलोमीटर पर घंटा है। अगला है, दोलन करने वाली वस्तु का अपने मध्य स्थिति में महत्तम विस्थापन का दोलन का खाली स्थान कहते हैं। दोलन करने वाली वस्तु का अपने मध्य स्थिति से महत्तम विस्थापन को दोलन का खाली स्थान कहते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आयाम कहते हैं। नेक्स्ट है, एक सरलीकरण इक्वेशन दिया हुआ है, उसे सरलीकरण करना है। जहाँ पर दिया हुआ है इसे एक फार्मूला होता है ए प्लस बी के whole square minus A minus B के होल स्क्वायर बराबर फोर ए बी। ऊपर वाले टर्म दिया हुआ है यहाँ पर और इसके जगह पर फोर ए बी कर देना है। तो हमारे पास जो हो जाएगा हो जाएगा चार गुना पाँच नौ आठ गुना चार सात नौ बटा पाँच नौ आठ गुना चार सात नौ, ये ये कट जाएगा, आंसर हमारे पास आ जाएगा ए ओनली चार। दिए गए विकल्प में उस आकृति का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। तो यहाँ पर कौन सा आकृति आएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो है सी। उस विकल्प का चयन करें जिसमें संख्याएं उसी तरह संबंधित है जिस तरह संख्याओं का युग्म संबंधित है, यानी आठ अनुपात छत्तीस संबंधित है ये। तो देखते हैं किस तरह है। तो आठ गुना आठ बटा दो प्लस आठ बटा दो करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो छत्तीस आएगा। उसी प्रकार अगर हम सी को चेक करते हैं, बारह गुना बारह बटा दो प्लस बारह बटा दो, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा कितना, छः बरछा का बहत्तर प्लस बारह बटा दो यानी छः कितना होगा अठहत्तर, यानी हमारे आंसर ये सही है सी। यदि दस अध्यापकों की वार्षिक औसत आय पच्चीस हज़ार रुपया हो और दो अध्यापकों की प्रत्येक की वार्षिक आय बीस हज़ार रुपया है तो शेष अध्यापकों की औसत वार्षिक आय क्या होगी? आइए देखते हैं। शेष आठ अध्यापकों के औसत वार्षिक आय निकालना है, उसके लिए क्या करना होगा, पहले पच्चीस हज़ार गुना दस माइनस जो बीस हज़ार है गुना दो कर देना है और बटा आठ से भागा दे देना। तो इसे जब सोल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, एक दो लाख दस हज़ार रुपया, और उसमें से हमें भागा देना है कितना, आठ से, तो आ जाएगा छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपया। आंसर हो जाएगा ए। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से संबंधित है, उसी तरह दूसरा पद पहले से संबंधित है। आइए देखते हैं किस तरह ये लिखा गया है। यहाँ पर अगर हम के एल ई एन ई ये अरेंज है, के यहाँ चला गया है और एल यहाँ चला गया है, ये यहाँ आ गया है ई और एन जो है यहाँ पे आया है। इसी तरह अगर हम इसे अरेंज करेंगे तो जी कहाँ चला जाएगा, जी यहाँ पर चला जाएगा, एच सबसे लास्ट में होगा और आई जो होगा शुरुआत में होगा, एस जो होगा थर्ड पोजीशन पे। तो आंसर जो हमारा होगा निकल के वो होगा डी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि दी गई अभिव्यक्ति में किन दो चिन्हों या अंकों को आपस में बदलने पर वह सही होगा। यानी इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी। चौदह और अठारह को बदल देना है और प्लस और गुना को एक दूसरे को बदल देना है। प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा में किस ईंधन का प्रयोग किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संवर्धित यूरेनियम का। प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा में संवर्धित यूरेनियम का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता था, वही जल का प्रयोग मंदक के रूप में किया गया था। अप्सरा रिएक्टर 4 अगस्त 1956 से कार्य करना प्रारंभ किया गया था। कई बार यह भी प्रश्न पूछा जाता है। और भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जनक किन्हें कहा जाता है? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को। नेक्स्ट है, किस उत्पाद के लिए हॉल मार्क का उपयोग होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ज्वेलरी का। हॉल मार्क बहुमूल्य ज्वेलरी यानी सोना प्लेटिनम की धातुओं पर उच्च गुणवत्ता प्रमाणित करने वाला मुहर है। शुद्ध सोना जो होता है वो 24 कैरेट का होता है और एक कैरेट जो होता है वो 200 एम जी का होता है। एक नाम आता है एग मार्क। एग मार्क भारत में कृषि खाद्य उत्पादों पर लगाए जाने वाला प्रमाणित चिन्ह है जो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी से लागू हुआ था। और पर्यावरण के अनुकूल उत्पाद पर इको मार्क लगाया जाता है जो उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि दो एम स्क्वायर माइनस सात एम एन प्लस तीन एन स्क्वायर बराबर जीरो तो एम अनुपात एन का मान क्या होगा? तो इसे आइए सोल्व करते हैं। दो एम स्क्वायर माइनस छः M N minus M N plus three N square बराबर जीरो, इसे लिख सकते हैं। सात एम एन को छः M N minus M N कर दिए हैं। ठीक, दो एम को कॉमा ले लेते हैं तो M minus three N minus N comma लेते हैं तो एम माइनस थ्री एन बराबर जीरो हो जाएगा। और इसे जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा M minus three N two M minus N equal to zero. M minus three N बराबर अगर जीरो रखते हैं तो एम बटा एन बराबर होगा तीन बटा एक। उसी तरह इस सेकेंड इक्वेशन को भी हम सोल्व करेंगे तो सेकेंड क्या है, तो दो एम माइनस एन बराबर जीरो, तो इसे जब रखेंगे एम बटा एन बराबर होगा एक बटा दो। हमारे पास दो आएगा एम अनुपात एन वाला, कौन कौन आएगा, तो तीन अनुपात एक आएगा और एक अनुपात दो आएगा। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। दी गई आकृति श्रृंखला प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति होगी, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी।
साइलेंट व्हिसिल संबंध किससे है? साइलेंट व्हिसिल का संबंध किससे है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, प्रश्रव्य तरंग से। साइलेंट व्हिसिल का संबंध प्रश्रव्य तरंग से है। प्रश्रव्य तरंग का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो कितना होता है? बीस हज़ार से अधिक, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन वर्षों का होता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष तक, जो भी पहले हो कि आयु तक होता है, तीन वर्ष या सत्तर वर्ष तक। नेक्स्ट है, दिए गए संख्या श्रृंखला में उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा, आइए देखते हैं। एक, दो, चार, सात, तेरह, चौबीस, चौवालीस, उसके बाद क्या होगा? तो एक प्लस दो प्लस चार करते हैं तो सात आता है। अगर इसे हम जोड़ते हैं तो सात आता है, और सात फिर अगर दो चार सात करेंगे तो सात चार ग्यारह दो तेरह आएगा। यानी शुरुआत के तीन जोड़ते हैं तो ये आता है, फिर इसे जोड़ेंगे तो ये आएगा, फिर इसे अगर हम जोड़ते हैं तो ये आता है। अगर सात तेरह चौबीस को जोड़ेंगे तो चौवालीस आएगा, और तेरह चौबीस और चौवालीस को जोड़ेंगे तो जो हमारे पास आ जाएगा हो जाएगा कितना, इक्यासी। तो ये आखिरी वाला टर्म आएगा, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, सार्वजनिक धन का संरक्षक किसे कहा जाता है? सार्वजनिक धन का संरक्षक किसे कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को कहा जाता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 148 से 151 तक भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित है। अगला है, 21 घड़ियों का क्रय मूल्य 18 घड़ियों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ क्या होगा? तो 21 का क्रय मूल्य, 21 का जो क्रय मूल्य है वो बराबर है 18 के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी 18 अनुपात 21, तो लाभ प्रतिशत बराबर, लाभ प्रतिशत बराबर इक्कीस माइनस अट्ठारह बटा अट्ठारह गुना सौ, सीधे सोलह पूर्णांक दो बटा तीन हो जाएगा, आंसर बी हो जाएगा। एक कोड भाषा में अगर रीड दिस बुक को इतना लिखेंगे, दिस बुक इज यूजफुल को ये लिखेंगे और यूजफुल बुक इज गुड के ये, तो दिस बुक इज गुड के क्या लिखेंगे, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। पोर्ट मोरेस्बी किस देश की राजधानी है? पोर्ट मोरेस्बी किस देश की राजधानी है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, पापुआ न्यू गिनी का। किसकी है? पापुआ न्यू गिनी का। पापुआ न्यू गिनी ओशनियाई देश है जिसकी मुद्रा जो है वो क्या है? कीना। मुद्रा क्या था? कीना था।
नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से उच्च उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला के प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा, आइए पहले देखते हैं कि किस तरह है। ई से ए आया है यानी माइनस चार है, और टी से जेड गया है प्लस छः है, माइनस चार है प्लस छः है। आर से जे गया है तो माइनस आठ किया गया है, और ई से जे गया है प्लस टू किया गया है। इसी तरह ये सीरीज हमेशा आगे बढ़ते गया है। जब लास्ट में हम देखेंगे तो हमारा जो आंसर आ जाएगा इसके बाद वो हो जाएगा ओ आर एल एम, यानी आंसर हो जाएगा बी। हाल ही में किस प्रसिद्ध लेखक को जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, आंसर हो जाएगा डी, सलमान रश्दी को। मिडनाइट चिल्ड्रन और the satanic versus के लिए प्रसिद्ध ब्रिटिश अमेरिकी लेखक सलमान रश्दी को जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली प्रवाहित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B, sodium hydroxide. Two N A C L plus two H two O, ये रिएक्शन करके टू एन ए ओ एच बनता है plus C L two plus H two बना है, यानी हमारा पूछ रहा है ये तो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, एन ए ओ एच है। नेक्स्ट है, एक इंजन जिसके पहिए की परिधि सात पूर्णांक एक बटा सात मीटर है, नौ सेकेंड में सात चक्कर लगाता है तो गाड़ी की गति किलोमीटर प्रति घंटा कितनी होगी? तो पहिए की परिधि कितनी है? तो पचास बटा सात मीटर। तो एक चक्कर में तय की गई दूरी कितनी है? पचास बटा सात मीटर। सात चक्कर में तय की गई तो पचास बटा सात गुना सात बराबर कितना? पचास मीटर, यानी सात चक्कर में तय की गई पचास। अब गाड़ी की गति क्या है? तो दूरी जो हमारे पास है, दूरी बटा समय। तो हम दूरी अगर हम तय की गई दूरी कितनी है? पचास बटा नौ गुना अट्ठारह बटा पाँच, यानी बीस किलोमीटर पर घंटा। आंसर हमारा हो जाएगा बी। उस विकल्प आकृति का चयन करें जो दी गई आकृति में उसके भाग के रूप में सन्निहित है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, इसमें ये बिल्कुल सन्निहित है। देखिए आप यहाँ पर से ये है, ये है, ये है और ये। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि मुख्य क्वांटम संख्या एन बराबर थ्री थ्री से संबंधित कक्षकों की कुल संख्या क्या होती है। तो आइए देखते हैं, इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए नौ। एन बराबर थ्री के लिए एल का संभव मान जो होगा वो जीरो, एक तथा दो है, इसलिए एक थ्री एस कक्षक होता है जिसके लिए एन बराबर थ्री, एल बराबर जीरो और एम बराबर जीरो होते हैं। इसी तरह हो, होता है और कक्षकों की संख्या बराबर हो जाता है एन स्क्वायर यानी तीन के स्क्वायर यानी नौ।
दिए गए संयोजन के सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जब दर्पण को पी क्यू पर रखा गया है, पी क्यू पर रखा गया, इसका इमेज किस तरह बनेगा? तो ये आठ का तो आठ ही बनेगा, ये इस तरफ बनेगा, तो इसका जो आंसर हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा बी। बर्मा ब्रिटिश भारत से कब अलग हुआ? सही आंसर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। बर्मा ब्रिटिश भारत से उन्नीस सौ सैंतीस में अलग हुआ। अंग्रेज और बर्मा के बीच तीसरा युद्ध अठारह सौ पचासी में हुआ और इसी वर्ष अठारह सौ पचासी बर्मा को भारत में मिला लिया गया। बर्मा को जब भारत में मिलाया गया उस समय वायसराय डफरिन था और भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के तहत बर्मा को उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में भारत से अलग कर दिया गया। नेक्स्ट है तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर भुजाओं वाले तीन घन किसी धातु के बने हैं, इनको गोलाकार एक नया घन बनाया जाता है। नए घन की भुजाएं क्या होगी ये बताइए। तो नया घन के आयतन बराबर तीनों घनों का आयतन का योग, तो भुजा क्यू बराबर तीन के क्यू प्लस चार के क्यू प्लस पाँच के क्यू, क्योंकि तीन घन दिया हुआ है, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर भुजा वाला। तो भुजा बराबर हो जाएगा सत्ताईस प्लस चौंसठ प्लस एक सौ पच्चीस के, जो हमारे पास आ जाएगा भुजा क्यू बराबर इतना हो जाएगा। और एक तरफ अगर हम ये भुजा को रखते ही हैं तो हो जाएगा थ्री के रूट दो सौ सोलह यानी छः, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास ए। अक्षरों के उस संयोजन का चयन करें जो दी गई श्रृंखला के रिक्त स्थानों में क्रमवार रखे जाने पर श्रृंखला पूर्ण हो जाती है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। काफ़ी इजी है, बस इसे आप रख दीजिए एक बार। अगला है जल शक्ति मंत्रालय द्वारा first all India annual state minister conference on water का आयोजन कहाँ किया गया? इसका सही जवाब हो जाएगा बी, मध्य प्रदेश में किया गया। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा first all India annual state minister conference on water का आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया और इसका विषय था, यानी इस बार का थीम था water vision at the rate of दो हज़ार सैंतालीस। इसका आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल में पाँच और छः जनवरी दो हज़ार तेईस को किया गया। क्रेटिया शब्द का तात्पर्य है, क्रेटिया शब्द का, और इसका आंसर हो जाएगा सी, शासन। क्रेटिया शब्द का तात्पर्य शासन से है। यूनानी में क्रेटिया का अर्थ होता है शासन। डेमोक्रेसी एक यूनानी शब्द है जो डिमोस प्लस क्रेटिया से बना है, जिसमें डिमोस का अर्थ होता है लोग और क्रेटिया का अर्थ होता है शासन। इस प्रकार डेमोक्रेसी अर्थात लोकतंत्र का अर्थ है लोगों का शासन। नेक्स्ट प्रश्न है, झेलम नदी किस झील से होकर बहती है? झेलम नदी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बुलर झील से। झेलम नदी बुलर झील से होकर बहती है। झेलम नदी सिंधु की सहायक नदियां पंचनद जो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज का हिस्सा है। जो झेलम है वो बेरीनाग के निकट शेषनाग झील से निकलती है। किशन गंगा पाकिस्तान में नील नदी झेलम की सहायक नदी है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो कथन एवं निष्कर्ष का है। आइए देखते हैं।
कुछ पोत कप है, कोई कप स्टूल नहीं है, सभी खिड़कियां जो है वो कप है। इस तरह हम वेन डायग्राम बना सकते हैं। यहाँ पर ये खिड़कियाँ हैं, ये जो है ये कप है और यहाँ पर जो है ये पोत है, यहाँ खिड़की से वो टच नहीं कर रहा है और यहाँ पर जो है वो स्टूल है। तो आइए देखते हैं, कुछ पोतों की खिड़कियाँ होने की संभावना है, कुछ जो है पोतों की खिड़कियाँ होने की संभावना है। आइए देखते हैं, ये बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है कि कुछ कोई खिड़की स्टूल नहीं है, कोई खिड़की स्टूल नहीं है, ये भी सही है। सभी कप जो है वो खिड़कियां हैं, ये गलत है। कोई पोत स्टूल नहीं है, ये गलत है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, केवल निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करते हैं। अंडर सेवेंटी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में फ्री स्टाइल पचपन किलोग्राम भार वर्ग में भारत के लिए एकमात्र स्वर्ण पदक किसने जीता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अंकुश ने। अंकुश ने फ्री स्टाइल पचपन किलोग्राम भार वर्ग में ईरान के अमीर रेजा अली तैमोरीजाद को हराकर भारत के लिए एकमात्र स्वर्ण पदक जीता है। अंडर सेवनटीन एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने एक स्वर्ण, तीन रजत और तीन कांस्य पदक जीते हैं। बल्लम काली का संबंध किस खेल प्रतियोगिता से है? बल्लम काली का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नौका दौड़ से। बल्लम काली का संबंध नौका दौड़ प्रतियोगिता से है। बल्लम काली का आयोजन केरल में प्रतिवर्ष नेहरू ट्रॉफी के नाम से पुन्नामदा कयाल में किया जाता है। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसी संख्या 40% में वृद्धि के लिए पर्याप्त है कि उस संख्या को 1.4 से गुना किया जाए। दूसरा है, किसी संख्या में 40% कमी करने के लिए पर्याप्त है कि उस संख्या को 1.4 से विभाजित किया जाए। सही चयन क्या है? इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, पी तो सत्य है परंतु क्यू असत्य है। 1.4 से गुना करेंगे तो हमें 40% की वृद्धि हो जाएगा, लेकिन 1.4 से विभाजित करेंगे तो 40% की कमी नहीं होगा। आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है। आइए देखते हैं इसमें कौन सी हो जाएगा। तो ये है बत्तीस प्लस चालीस बटा चार करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा बहत्तर बटा चार बटा अट्ठारह। छत्तीस प्लस छियालीस बटा चार करना है, तैंतीस प्लस तैंतालीस बटा चार करना है तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तैंतीस और तैंतालीस करेंगे तो छिहत्तर आएगा, बटा चार करेंगे तो ये उन्नीस से कट जाएगा, आंसर हमारे पास आ जाएगा बी। पीएम मोदी ने एशिया के सबसे बड़े एरो शो एरो इंडिया 2023 का उद्घाटन किया, इसकी थीम क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा option D, the runway to a billion opportunity, the runway to a billion opportunity. Next है, निम्न में से कौन सा लेख रीट सिर्फ न्यायिक और अर्ध न्यायिक निकायों के विरुद्ध जारी किया जाता है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रतिषेध। प्रतिषेध लेख रीट सिर्फ न्यायिक और अर्ध न्यायिक निकायों के विरुद्ध जारी किया जाता है। जब कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण करके किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालतें उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय उसे ऐसे करने से रोकने के लिए प्रतिषेध रीट जारी करता है।
अगला है मध्यकालीन भारत में गनीम से आशय था। सही जवाब हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। सल्तनत युग में सैनिकों द्वारा लूटे गए धन को गनीम कहा जाता था और युद्ध में शत्रु की सेना से लूटे हुए धन को खम्स या खुम्स भी कहते थे। नेक्स्ट है पी हैशटैग क्यू का अर्थ है पी क्यू का पति है और ये प्रश्न है ब्लड रिलेशन का, इसे आप सोल्व कर लीजिएगा। इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ए सास। अगर वेन डायग्राम थोड़ा देखना चाहते हैं ओवरव्यू तो आप इस तरह बना सकते हैं। इसका ई और एफ और जी का ये संबंध है, इस तरह आप वेन डायग्राम बनाकर सोल्व कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्लोरोक्वीन यौगिक का उपयोग किस रोग के उपचार में करते हैं? क्लोरोक्वीन, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मलेरिया के, मलेरिया रोग के उपचार में करते हैं क्लोरोक्वीन यौगिक का उपयोग। मैकुलाच ने 1827 ईस्वी में सर्वप्रथम मलेरिया शब्द का प्रयोग किया था। मलेरिया रोग का कारण प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ है, जिसका वाहक मादा एनोफिलीज मच्छर है। काफ़ी ज़्यादा डेंगू प्रसिद्ध है, तो यह डेंगू नामक वायरस से फैलने वाली बीमारी है, जिसका वाहक मादा एडिज इजिप्ट मच्छर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि एक परीक्षा में ए को 30% अंक प्राप्त होते हैं, किंतु वह 60 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, जबकि बी को 45% अंक प्राप्त होते हैं और इसी प्रकार वह आवश्यक न्यूनतम उत्तीर्ण अंकों से 15 अंक अधिक पाता है। तो न्यूनतम उत्तीर्ण अंक क्या है? आइए इसे सोल्व करते हैं। एक्स गुना तीस परसेंट प्लस साठ बराबर है एक्स गुना पैंतालीस परसेंट माइनस पंद्रह, क्योंकि पंद्रह परसेंट अंक अधिक लाता है। जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो हमारे पास जो आंसर निकल कर आ जाएगा वो एक्स बराबर हो जाएगा 500। तो न्यूनतम उत्तीर्ण अंक क्या है? तो 500 गुना तीस बटा सौ प्लस कितना हो जाएगा साठ, क्योंकि तीस परसेंट लाया और साठ नंबर आप जोड़ेंगे तभी पास होता, तो आंसर हो जाएगा 210। सही जवाब हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न है, अमित ने कहा कि उसके पिता की माता की इकलौती बहू, उसके पिता की माता उसकी दादी हुई, कि इकलौती बहू उसकी माँ हुई, की पुत्री कौन हुई? बहन हुई, और बहन के पिता उसके पिता हुआ, तो उसे उपहार दिया। तो अमित को किसने उपहार दिया? तो उसके पिता ने। आंसर हो जाएगा बी। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सात दशमलव चार होता है। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। मानव शरीर में रक्त परिवहन तंत्र के बारे में सर्वप्रथम विलियम हार्वे ने बताया था। पीएच स्केल का निर्माण सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने किया था। और मानव रक्त का पीएच का मान कितना होता है? तो सात दशमलव चार होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि जनांकीय लाभांश के पूर्ण लाभ को प्राप्त करने के लिए भारत को क्या करना चाहिए? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, कौशल विकास को प्रोत्साहन करना चाहिए। कौशल विकास को प्रोत्साहन करना चाहिए। मानव पूंजी में कार्यशील जनसंख्या को ही शामिल किया जाता है। अलग शब्द का चयन कीजिए, इसमें से अलग कौन है? आंसर हो जाएगा बी, जाइलोफोन। जाइलोफोन को छोड़कर अन्य सभी पवन यंत्र है। फुटबॉल के 2027 एशियाई कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और इसका आंसर हो जाएगा डी, सऊदी अरब। एशियाई फुटबॉल परिसंघ के अनुसार सऊदी अरब उन्नीस सौ छप्पन में अपनी स्थापना के बाद से अपने इतिहास में पहली बार 2027 में एशियाई राष्ट्र कप की मेजबानी प्राप्त की है। नेक्स्ट है, मोहन 25 दिनों में एक काम कर सकता है जिसे सोहन 20 दिनों में पूरा कर सकता है। दोनों एक साथ 5 दिनों के लिए श्रम करते हैं और उसके बाद मोहन काम छोड़ देता है। शेष काम पूरा करने में सोहन कितना समय लगाता है? यानी मोहन और सोहन कितने दिनों में करता है? मोहन 25 दिनों में और सोहन 20 दिनों में। दोनों के एलसीएम लेंगे 100 हो जाएगा। इसका कितना है कार्य क्षमता 4, इसका 5 है। अब दोनों के कार्य क्षमता कितना हो गया 9, कितने दिन किया 5 दिन किया, प्लस अब सोहन के कार्य क्षमता क्या है 5, कितने दिन और करेगा एक्स बराबर कितना हो जाएगा 100 के होना चाहिए। तो नौ पचे पैंतालीस घटा देंगे तो पाँच एक्स बराबर हो जाएगा पचपन, तो एक्स बराबर हो जाएगा ग्यारह दिन। आंसर हो जाएगा बी। चार बाग बनाने की परंपरा किस मुगल शासक के समय शुरू हुआ था? और इसका आंसर हो जाएगा सी, अकबर के समय शुरू हुआ था। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन किया। यह बाग चार समान हिस्से में बटे होने के कारण चार बाग कहलाता था। नेक्स्ट है, पांच व्यक्ति M one, M two, M three, M four, M five एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। केवल एक व्यक्ति एम थ्री और एम फोर के बीच में है। इस तरह के एक मेज बना हुआ है, उसमें कह रहा कि एक व्यक्ति है जो एम थ्री और एम फोर के बीच में बैठा हुआ है, एम टू एम फोर के बाईं ओर बैठा हुआ है, यानी यहाँ पर एम टू बैठा हुआ हो सकता है। एम टू के बाईं ओर गिने जाने पर एम टू और एम वन के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हुए हैं? यहाँ पर अगर हम इसे एम वन कर देते हैं और यहाँ तो एक बीच में होगा तो ये एम फाइव हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हमारे पास हो जाएगा ए, तीन व्यक्ति। सूची एक और सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और बताइए कि कौन सा सही उत्तर है। आइए देखते हैं कौन सा सही उत्तर है। तो भंजन किसका होता है? तो आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम। प्रगलन होगा ताम्र का। हाइड्रोजनीकरण संबंधित उद्योग के लिए क्या हो जाएगा? तो यह है खाद्य वसा। और वल्कनीकरण जो होता है वो रबर में होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C. Railway staff college कहाँ स्थित है? रेलवे स्टाफ कॉलेज सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए बड़ोदरा में। रेलवे स्टाफ कॉलेज बड़ोदरा में स्थित है। कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद में है और अंतरिक्ष उपयोग केंद्र अहमदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट है, पांच व्यक्ति है जे एन पी आर एस एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं, लेकिन आवश्यक नहीं किसी क्रम में, केवल एन जे और एस के बीच में बैठा हुआ है।
जे और एस के बीच में कौन बैठा हुआ? एन बैठा हुआ। अब कह रहा है एस पी के ठीक बाएं बैठा हुआ, तो कह रहा है एस जो है पी के ठीक बाएं ओर, तो यहाँ पर अगर पी है तो एस बैठा मिलेगा। जे आर के ठीक दाएं बैठा हुआ है, यानी यहाँ पर हो जाएगा आर के बैठा है। तो बाएं छोर से दूसरे स्थान पे कौन बैठा हुआ है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, जे बैठा हुआ, ये बैठा हुआ है। Bipin the man behind the uniform नामक नई पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा बी, रचना बिष्ट रावत। कौन है? रचना बिष्ट रावत है Bipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक। एक व्यक्ति की वर्तमान आयु उसकी माँ की आयु की दो पाँचवा हिस्सा, दो पाँचवा हिस्सा है। आठ साल बाद वह अपनी माँ की उम्र का आधा हो जाएगा। वर्तमान में माँ की उम्र कितनी है? तो माना कि वर्तमान में माँ की आयु कितना है, पाँच एक्स है। तो व्यक्ति की वर्तमान आयु पाँच एक्स गुना दो बटा तीन हो जाए, दो बटा पाँच सॉरी है, दो बटा पाँच करा है, दो पाँचवा, तो दो बटा पाँच बराबर दो एक्स हो जाएगा। अब प्रश्न से आठ वर्ष बाद कह रहा है, तो पाँच एक्स प्लस आठ ये हाफ हो जाएगा, दो एक्स प्लस ये भी आठ जुटेगा, तो यहाँ से एक्स का मान जो निकलेगा वो आठ, तो माँ की वर्तमान आयु हो जाएगा पाँच गुना आठ बराबर चालीस वर्ष। आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अर्थपूर्ण में कैसे होगा? तो सबसे पहले क्या होगा, केबिन होगा। क्या होगा? केबिन होगा। उसके बाद कॉटेज होगा। उसके बाद जो हमारे पास आएगा वो बीला होगा। उसके बाद होगा हवेली होगा, हवेली होगा, और लास्ट में जो होगा वो हमारे पास महल होगा। आंसर हो जाएगा सी, चार दो पाँच एक तीन। बीस डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर किसी गैस का आयतन सौ एम एल है तो चालीस डिग्री सी पर इसका आयतन क्या होगा? और इसका आंसर हो जाएगा सी, एक सौ छः दशमलव आठ एम एल होगा। कितना होगा? एक सौ आठ दस, एक सौ छः दशमलव आठ एम एल। किससे होगा? तो चार्ल्स नियम के अनुसार V one by T one बटा V two by T two से। We one कितना दिया हुआ है? तो सौ दिया हुआ है, टी वन दो सौ तिरानवे, we to बराबर निकालना है, और टी टू जो है तीन सौ तेरह दिया हुआ है। तो हमारे पास we to निकल के आ जाएगा एक सौ छः दशमलव आठ। अब हम सवाल उठता है कि दो सौ तिरानवे कहाँ से आया? तो टी वन बराबर जो है वो दो सौ तिहत्तर प्लस जो बीस डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसे फ़ारेनहाइट में बदलें तो दो सौ तिरानवे के, ये सब केल्विन में लिखे हैं। और टी टू तीन सौ तेरह कैसे आया? तो दो सौ तिहत्तर प्लस चालीस डिग्री बराबर हो जाएगा तीन सौ तेरह के। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। मध्य प्रदेश और पंजाब राज्य क्रमशः गेहूं का दूसरा और तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है।
दिए गए प्रश्न में से लुप्त संख्या ज्ञात करना है। इसमें से लुप्त संख्या कौन सा है वो बताना है। तो आठ गुना पाँच कितना होगा? चालीस, और उस आठ पाँच आठ पे चालीस ये नहीं होगा। अगर आठ प्लस पाँच कर देंगे तो कितना होगा? तेरह, उसमें से तीन गुना कर देंगे तो उनचालीस हो जाएगा। उसी तरह सात प्लस पाँच कितना हो जाएगा? बारह, बारह तिया करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा। उसी तरह ग्यारह प्लस नौ कितना हो जाएगा? बीस, बीस गुना तीन करेंगे तो होगा साठ। आंसर हमारे पास आ जाएगा ए। आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के गुण आवर्त फलन होते हैं उनके किस तरह? आंसर हो जाएगा बी, परमाणु संख्याओं के। आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्याओं के आवर्त फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम के आधार पर मेंडलीफ की आवर्त सारणी को दो उन्नीस सौ तेरह में संशोधित किया गया था। किसके द्वारा? तो मोस्ले के द्वारा संशोधित किया गया था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा राज्य के करों की वसूल के लिए जिम्मेदार था? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, समाहर्ता। समाहर्ता कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार समाहर्ता राज्य के करों की वसूली के लिए जिम्मेदार था। सन्निधाता मौर्य काल में राजकोषीय कोषाध्यक्ष होता था और कार्मांतिक उद्योगों एवं कारखानों का अध्यक्ष होता था। कौटिल्य को चाणक्य या विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। शाम पाँच बजे स्कूल से घर आते समय केतकी की परछाई उसके बाईं ओर गिर रही थी। उसके घर से स्कूल किस दिशा में है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर की दिशा में। कौन सी भारतीय कंपनी अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 के लिए टाइटल प्रायोजक बन गई है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, महिंद्रा ऑटो। कौन बन जाएगा? महिंद्रा ऑटो। श्रेणी एक पाँच तेरह उनतीस इकसठ खाली स्थान का अगला पद ज्ञात करें। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एक सौ पच्चीस हो जाएगा। कैसे होगा? अगर एक को हम क्या करते हैं, दो से गुना करते हैं और प्लस तीन करते हैं तो पाँच होगा। पाँच को दो से गुना करके तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा तेरह। तेरह को दो से गुना करेंगे छब्बीस और प्लस पाँच जोड़ेंगे तो उनतीस। इसी तरह ये अगले टर्म भी आएगा तो हमारा जो आंसर निकल के आ जाएगा वो एक सौ पच्चीस। कौन सा राज्य पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में शीर्ष राज्य के रूप में उभरा है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पंजाब। पंजाब राज्य पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में शीर्ष स्थान पर है। प्रोटीन का अधिकार अभियान ने पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 जारी किया है, जो अंतिम उपभोक्ताओं नागरिकों द्वारा भारत में जागरूकता, सामर्थ्य और पोषण की पहुंच का आकलन करने वाला एक राज्य भर सूचकांक है। नेक्स्ट प्रश्न है, स्कूल जाते समय रोहित अपने घर से दो किलोमीटर के लिए सीधे जाता है, फिर वह एक बाएं मुड़ता है। किधर मुड़ता है? तो बाएं मुड़ता है और उसके होम से सीधे जाता है, फिर बाएं मुड़ता है और चार किलोमीटर की यात्रा करता है। वहाँ से वह दाएं मुड़ता है और दो किलोमीटर की दूरी तय करता है, फिर से दाएं ओर मुड़ता है और अंत में स्कूल पहुँचने के लिए दो किलोमीटर की यात्रा करता है। यहाँ दो किलोमीटर, यहाँ तीन किलोमीटर, यहाँ चार किलोमीटर, यहाँ दो किलोमीटर। यदि वह अस्ता पश्चिम की ओर यात्रा कर रहा था तो स्कूल से उसका घर किस दिशा में है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, उत्तर पश्चिम में। द्वैत शासन सत्रह सौ पैंसठ से बहत्तर के काल की आलोचना करते हुए किस प्रसिद्ध ब्रिटिश इतिहासकार ने इसे खुली और निर्जलतापूर्ण लूटपाट का युग बताया? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पर्सिवल स्पीयर ने इसे खुली और निर्जलतापूर्ण लूटपाट का युग बताया। बंगाल में द्वैत शासन सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट क्लाइव ने लागू किया, जो अकाल के कारण बना। इसे वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में समाप्त कर दिया। नेक्स्ट है, यदि x square minus y square बराबर सात तथा एक्स माइनस वाई बराबर वन हो, यदि एक आयत जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः एक सेंटीमीटर और बाईस सेंटीमीटर हो, तो आयत के विकर्ण की लंबाई कितनी होगी? आइए इसे सोल्व कर। आयत की लंबाई कितना है? एक्स है। चौड़ाई कितना है? बाई है। एक्स माइनस वाई बराबर एक, x square minus y square बराबर सात है। तो x plus y into x minus y बराबर सात, एक्स प्लस वाई इंटू एक बराबर सात हो जाएगा। एक्स प्लस वाई बराबर हो जाएगा सात। समीकरण एक और दो को अगर जोड़ते हैं, क्योंकि ये एक हो गया और यहाँ पर दो हो गया, जब हम दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा कितना, दो एक्स बराबर आठ, एक्स बराबर चार आ जाएगा। इसी तरह समीकरण एक में हम लोग रख देंगे तो चार माइनस बाई बराबर एक हो जाएगा, तो बाई बराबर तीन हो जाएगा, तो विकर्ण बराबर हो जाता है under root x square plus y square, यानी चार के स्क्वायर प्लस तीन के स्क्वायर के अंडर रूट बराबर पाँच हमारा आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि नीचे दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात करें। अगर इसे देखते हैं तो ये दो के स्क्वायर है, ये तीन के स्क्वायर है, यहाँ पर जो होगा ये दो तीन, उसके बाद क्या हो जाएगा तो चार के स्क्वायर यानी सोलह तो ऐसे ही आ रहा है, और उसके बाद यहाँ पर जो है वो पाँच के स्क्वायर यानी एक दो के स्क्वायर, तीन के स्क्वायर, चार के स्क्वायर और पाँच के स्क्वायर, तो आंसर हमारे पास आ जाएगा डी। भारत के राष्ट्रपति जिन सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं वे होते हैं, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, पार्लियामेंट एवं राज्यों के विधानसभाओं के। राज्य भारत के राष्ट्रपति जिन सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं वे पार्लियामेंट एवं राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं। राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन में यह कहा गया कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। चलिए नेक्स्ट है, सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कौन थे? सही जवाब हो जाएगा option D, Kushan. Silk route पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कौन थे? तो वो कुषाण थे। आर एन का भाई है, आर के का इकलौता पुत्र है, एस के की इकलौती पुत्र वधु है, एन एस से किस प्रकार संबंधित है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, पति की बहन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भरोसा ट्रस्ट ऐप को लॉन्च किया है, यह किससे संबंधित है? आंसर हो जाएगा सी, महिला सुरक्षा से है। किससे है? महिला सुरक्षा से है। संकट की स्थिति में महिलाएं इस ऐप का उपयोग करके जियो लोकेशन के साथ इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबरों पर एसओएस एसएमएस मैसेज भेज सकेगी। नेक्स्ट है, हृदय स्पंद को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक खनिज कौन सा है? हृदय स्पंद, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पोटेशियम। हृदय की धड़कन पर नियंत्रण के लिए पोटेशियम के आवश्यक है। नेक्स्ट है, पानी की एक टंकी के तल में दो छिद्र ए तथा बी है, केवल एक छेद को खोलने पर भरी हुई टंकी 30 मिनट में खाली हो, हो जाती है तथा केवल बी छिद्र खोलने पर 20 मिनट में। यदि 10 मिनट तक दोनों छेद खोलकर छिद्र बी बंद किया जाए तो भरी हुई टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा? ए कितने हैं तो 30 मिनट और बी 20 मिनट, दोनों के एलसीएम ले लेंगे 60 हो जाएगा, इसका 2 यूनिट हो जाएगा, इसका 3। अगर कह रहा है कि ए प्लस बी गुना 10 मिनट खोलते हैं प्लस ए को खोले रखते हैं क्योंकि बी के बंद कर देते हैं तो टोटल लगेगा 60। तो यहाँ पर से जब हल करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा दो प्लस तीन गुना दस प्लस दो गुना एक्स बराबर साठ, एक्स बराबर यहाँ आ जाएगा पाँच मिनट। तो तब भरी हुई टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा? तो दस मिनट पहले खोला, पाँच मिनट ये लगा, टोटल पंद्रह मिनट, आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित आकृति में वर्गों की संख्या कितनी होगी? तो इसे काउंट कर लीजिएगा, इसका जो हमारे पास आंसर आएगा वो हो जाएगा बी सत्रह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में सिममेगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? सिममेगा हवाई अड्डे का आंसर हो जाएगा ए कर्नाटक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के ग्रीनफील्ड सिममेगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। साथ ही उन्होंने बेलगामी में विभिन्न विकास परियोजनाओं को भी आधारशिला रखा। कमल के आकार का यह हवाई अड्डा लगभग 450 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया गया है। मानव जाति में निम्नलिखित में से किस प्रकार का लिंग निर्धारण पाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए एक्स वाई। मानव जाति में एक्स वाई प्रकार का लिंग निर्धारण पाया जाता है। लिंग निर्धारण का कार्य गुणसूत्रों का होता है। मानव जाति में तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। निम्न में से किसके द्वारा शांति निकेतन की स्थापना किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। और कब किया गया था? तो उन्नीस सौ एक ईस्वी में किया गया था। वर्तमान में शांति निकेतन को विश्व भारती विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है और हाल ही में शांति निकेतन को यूनेस्को द्वारा भारत के इकतालीसवें विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दिया गया है। उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों को सही क्रम को प्रतिनिधित्व करता है, जैसा कि वे एक अंग्रेजी शब्दकोश में दिखाई देंगे। आंसर हो जाएगा सी। कौन हो जाएगा? सी। मैं हृदय से तुम्हारे साथ हूँ और संस्कृति से भी मैं तुम्ही लोगों में से एक हूँ, किसका कथन है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, एनी बेसेंट का। ये कथन है एनी बेसेंट का। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भारत आई और वाराणसी शहर में रहने लगे। वे कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष उन्नीस सौ सत्रह कलकत्ता में बनी। इन्होंने मद्रास के क्षेत्र में होम रूल आंदोलन भी चलाया था। एनी बेसेंट महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, जिस कारण उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी।
अगला है, किसी धन पर दो वर्ष का साधारण ब्याज एक सौ साठ रुपया है जबकि चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ चौंसठ रुपया है, तो दर क्या होगा? समय कितना है? दो वर्ष है। साधारण ब्याज एक सौ साठ रुपया, चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ चौंसठ रुपया, तो दर परसेंट बराबर होता है C I minus S I into two thousand बटा एस आई, यानी एक सौ चौंसठ माइनस एक सौ साठ गुना दो सौ बटा एक सौ साठ बराबर पाँच परसेंट। इसका आंसर हो जाएगा बी। दिए गए विकल्प में कौन सी उत्तराकृति प्रश्नाकृति को प्रारूप को पूरा करता है? तो आंसर हो जाएगा ए। महाराष्ट्र सरकार द्वारा पहला उद्योग रत्न अवार्ड किसे दिया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रतन टाटा को दिया गया है पहला उद्योग रत्न अवार्ड। यह अवार्ड पहली बार 2023 में दिया गया है। निम्नलिखित में कौन सा आर एच कारक एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस रोग से संबंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, पिता आर एच पॉजिटिव और माता आर एच निगेटिव है। दिए गए संयोजन को सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जब दर्पण को एम एन पर रखा गया हो, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। टोबा झील स्थित है, टोबा झील स्थित है, आंसर हो जाएगा डी, सुमात्रा में। टोबा झील सुमात्रा द्वीप पर स्थित है। यह इंडोनेशिया की सबसे बड़ी झील है। और बीवा झील जापान की महत्वपूर्ण झील है, यह होन्शू द्वीप पर स्थित है। और जापान की सबसे बड़ी नदी कौन है? तो शिनानो। यदि पाँच के पावर एक्स के square plus two x plus seven है बराबर एक सौ पच्चीस के power two x plus one हो तो एक्स का मान क्या होगा? तो आइए इसे सोल्व करते हैं। एक सौ पच्चीस को तोड़ देते हैं पाँच के स्क्वायर, पाँच के क्यूब में तोड़ देते हैं, पचरे पच्चीस, अब पच्चीस पच्चे कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, यानी पाँच के क्यूब हो जाएगा। और उसके बाद दो एक्स प्लस वन, ये तीन ऊपर चला जाएगा, पाँच के हो जाएगा तीन छः एक्स प्लस तीन हो जाएगा। और ये और ये हम इक्वेट कर देंगे क्योंकि दोनों पाँच पाँच है। तो ये करते हैं x square plus two x plus seven बराबर कितना होगा छः एक्स प्लस तीन, क्या हो जाएगा छः एक्स प्लस तीन हो जाएगा। जब इसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर निकल कर आ जाएगा एक्स बराबर कितना दो आ जाएगा। तो सही आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। दिए गए प्रश्न में से लुप्त संख्या ज्ञात करना है, इसमें से लुप्त संख्या कौन है ये देखना है। तो अगर हम चार माइनस दो करते हैं, माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा दो, और आठ माइनस सात करते हैं तो कितना हो जाएगा एक, यानी जो चार माइनस दो किए ये यहाँ लिखा गया, आठ माइनस सात किया यहाँ लिखा गया, ग्यारह में से आठ करेंगे तो तीन यहाँ लिखा गया, और आठ में से तीन गया पाँच, बचा तो यहाँ लिखा गया। उसी तरह अगर हम सात में से तीन करेंगे तो चार यहाँ लिखाएगा और यहाँ पर दो दो कर रहा है कि क्या हमें करना है। अगर बारह में से क्या घटाएंगे तो हमारे पास इक्कीस में से बारह अति करेंगे तो ये हो जाएगा। इकतीस में से अगर घटाते हैं बारह तो नौ नहीं आएगा, इक्कीस में से बारह घटाएंगे तो आएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। निम्नलिखित में कौन सी संसदीय समिति का अध्यक्ष अनिवार्य रूप से सत्ताधारी दल के सदस्यों में से होता है? इसका आंसर हो जाएगा ए, प्राकलन समिति। प्राकलन समिति का अध्यक्ष अनिवार्य रूप से सत्ताधारी दल के सदस्यों से होता है। प्राकलन समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? तीस सदस्य होते हैं। इस समिति में राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। अगला है, प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आइए देखते हैं इनमें से कौन सा कथन सही है। भारत अढ़ाई सौ और प्रलय प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलें हासिल करने की योजना बना रहा है, बिल्कुल सही। प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज पंद्रह सौ से पाँच हज़ार किलोमीटर तक है, ये गलत है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं कि एक निश्चित कूट भाषा में डी ड्यूटीज का अर्थ ये है और इसी तरह इसका अर्थ ये है और इसका अर्थ ये है, तो इस भाषा में पिंग का कूट क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डूर। तेरहवीं शताब्दी में खाली स्थान द्वारा किए गए शब्द के प्रयोग का तात्पर्य सोलहवीं शताब्दी में बाबर द्वारा प्रयुक्त शब्द के अर्थबोध के समान था। इसका आंसर हो जाएगा सी, जियाउद्दीन बर्नी। तेरहवीं शताब्दी में जियाउद्दीन बर्नी द्वारा किए गए शब्द का प्रयोग का तात्पर्य सोलहवीं शताब्दी में बाबर द्वारा प्रयुक्त शब्द के अर्थबोध के समान है। जियाउद्दीन बर्नी फिरोज शाह तुगलक के दरबार में रहते थे। किसके दरबार में? फिरोज शाह तुगलक के। जियाउद्दीन बर्नी की रचना है तारीख ए फिरोज शाही तथा फतवा ए जहांदरी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अस्सी विद्यार्थियों की कक्षा में साठ परसेंट विद्यार्थी कैरम खेलते हैं, पैंतालीस परसेंट शतरंज खेलते हैं, दस परसेंट विद्यार्थी न कैरम खेलते हैं और न ही शतरंज। केवल शतरंज खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है? तो आप इसे इस तरह भी सोल्व कर सकते हैं, ये थोड़ा आसान होगा अगर इसे करते हैं। यह है साठ परसेंट और यह है पैंतालीस परसेंट, तो ये हमारे पास आ जाएगा एक्स परसेंट और ये बचेगा पैंतालीस माइनस एक्स परसेंट और ये बचेगा साठ माइनस एक्स परसेंट। अब कह क्या रहा है कि कुल जो है वो है सौ माइनस दस बराबर नब्बे परसेंट। तो आइए इसे सोल्व करते हैं कि साठ minus x percent plus x percent plus पैंतालीस माइनस एक्स परसेंट बराबर कितना हो जाएगा? नब्बे परसेंट। जब सोल्व करेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा पंद्रह परसेंट। अब केवल शतरंज खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितना हो जाएगा? तो अस्सी गुना पैंतालीस माइनस एक्स परसेंट। जब इसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास जो आ जाएगा एक्स बराबर कितना था? पंद्रह परसेंट, तो पैंतालीस माइनस पंद्रह तीस हो जाएगा। तो अस्सी का तीस परसेंट कितना हो जाएगा? तो अस्सी गुना तीस बटा सौ, ये हो जाएगा चौबीस। तो आंसर हो जाएगा हमारा बी।
नेक्स्ट प्रश्न है, किसी भाषा में स्टार को पचपन और कट को बयालीस लिखा जाता है, उसी भाषा में पेन को क्या लिखा जाएगा? स्टार को पचपन कैसे लिखा गया है? तो एस टी ए आर का जो होता है, एस का मान है आठ, टी का सात, ए का छब्बीस और आर का मान नौ। ये चार अक्षर है, इसका मान नौ है, प्लस एक पाँच जोड़ा गया है तो हमारे पास आ जाता है पचपन। कट को अगर उसी तरह हम लिखते हैं, सी को चौबीस, अपोजिट साइड विपरीत अक्षरों के स्थानीय मान का क्या है, उसके बाद योग में पाँच जोड़ा गया है, ये हमारे पास आया है। तो उसी तरह अगर हम पेन को लिखते हैं तो पी के अपोजिट वाला को ग्यारह प्लस बाईस प्लस तेरह होगा और पाँच लास्ट में जोड़ेंगे, ये सभी को जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ऑप्शन सी इक्यावन। हेच और स्लैक चक्र निम्नलिखित में से किन पादपों में चलता है? हेच और स्लैक, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सी फोर पौधों में चलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सिंचाई का कौन सा साधन सतही सिंचाई का स्रोत है? आंसर हो जाएगा डी उपरोक्त में से सभी, नहर, तालाब और नलकूप, ये सभी जो है वो सतही सिंचाई का स्रोत है। नेक्स्ट है, भिन्न संख्या युग्म का चयन करें, इसमें से भिन्न कौन सा है ये देखना है। आइए देखते हैं, डी को छोड़कर, ये डी को छोड़कर सभी ए अनुपात एक क्यू प्लस फाइव के नियम पे आधारित है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी। अल्प बेरोजगारी तब होती है जब लोग क्या होता है? आंसर हो जाएगा सी, अपनी क्षमता से कम काम करते हैं। अपनी क्षमता के अनुसार काम न मिलना या पूरा काम न मिलना अल्प बेरोजगारी कहलाता है। एक व्यक्ति एक वस्तु को एक निश्चित दाम पर बेचकर बीस परसेंट लाभ प्राप्त करता है, यदि वह उसे दुगने दाम पर बेचता तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होता? और इसका सही आंसर हो जाएगा, माना कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा सौ, लाभ क्या है बीस परसेंट, वस्तु का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा तो एक सौ बीस रुपया हो जाएगा। अब वस्तु का नया विक्रय मूल्य कितना हो गया दो सौ चालीस रुपया, नया लाभ कितना हो गया तो दो सौ चालीस माइनस सौ बराबर एक सौ चालीस रुपया, तो लाभ प्रतिशत कितना हुआ एक सौ चालीस बटा सौ गुना सौ पे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा एक सौ चालीस, आंसर ए हो जाएगा। दिए गए विकल्प में कौन सी उत्तराकृति प्रश्नाकृति के प्रारूप को पूरा करेगी? और इसका आंसर हो जाएगा डी, ये पूरा करेगा। कश्मीर का अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान था, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी सुल्तान जैनुल आब्दीन, जैनुल आब्दीन, जो चौदह सौ बीस से चौदह सौ सत्तर ईस्वी तक मतलब राज किया था। अली शाह का भाई कश्मीर का सुल्तान था। सभी धर्मों के प्रति सहिष्णुता का भाव रखने व अपने अच्छे कार्यों के कारण ही उसे कश्मीर का अकबर कहा जाता है। अपने शासन के दौरान इसने हिंदुओं को पूर्ण धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की थी। हिंदुओं के टूटे हुए मंदिरों को पुनः निर्माण, गायों की सुरक्षा और सती होने पर भी लगे प्रतिबंध को हटाया था और जजिया कर भी हटा दिया था। दिए गए प्रश्न में से लुप्त संख्या ज्ञात करना है, इसमें से लुप्त संख्या ज्ञात करना है। चलिए एक के स्क्वायर करते हैं तो एक होता है, दो के स्क्वायर करेंगे तो चार होगा, तीन के स्क्वायर करेंगे तो नौ होगा, ये चार के स्क्वायर है, ये पाँच के स्क्वायर है, यहाँ पर होगा छः के स्क्वायर यानी छत्तीस, आंसर ए हो जाएगा। किस देश ने हाल ही में ओफेक थर्टी नामक एक नया जासूसी उपग्रह कक्षा में प्रक्षेपित किया है? ओपेक ओफेक थर्टी, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इजराइल देश ने। ओफेक थर्टी उपग्रह का उपयोग नागरिक उद्देश्य के लिए भी किए जाने की उम्मीद है, जिसमें प्राकृतिक संसाधनों की निगरानी जैसे पानी और कृषि भूमि, आपदा राहत प्रयासों का समर्थन करना शामिल है। यह इजराइल के जासूसी उपग्रहों को ओफेक श्रृंखला का नवीनतम जोड़ है जो उन्नीस सौ अट्ठासी से प्रचलन में है। दो दशमलव चार से जीरो दशमलव एक पाँच निकाले और परिणाम को सात दशमलव पाँच में जोड़ दे, परिणाम क्या होगा? दो दशमलव चार से जीरो दशमलव एक पाँच घटा देना है, प्लस सात दशमलव पाँच जोड़ देना है, जो हमारे पास निकल के आ जाएगा वो नौ दशमलव सात पाँच होगा, आंसर हो जाएगा ए। उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द में उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। शब्दों को अर्थपूर्ण शब्दों के रूप में माना जाना चाहिए और शब्द में अक्षरों, व्यंजनों, स्वरों की संख्या के आधार पर एक दूसरे से संबंधित नहीं किया जाना। तो क्रिकेट, पिच, बैडमिंटन, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, कोर्ट। जैसे क्रिकेट पिच पर खेला जाता है उसे बैडमिंटन कोर्ट में खेला जाता है। दो अस्थियां आपस में एक दूसरे से किससे जुड़ी होती है? इसका आंसर हो जाएगा डी, स्नायु से। दो अस्थियां एक दूसरे से स्नायु द्वारा जुड़ी होती है। अस्थियों से मांसपेशियों के जोड़ को कंटरा या टेंडन कहते हैं। आइए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं कि एक पासे की दो परिस्थितियां दी गई हुई है, दो की विपरीत कौन सा अंक होगा यदि तीन के विपरीत एक विषम संख्या है। तो छः एक छः एक, इसमें से दो कॉमन है तो पाँच के अपोजिट जो हो जाएगा वो चार है, तो दो के अपोजिट छः हो जाएगा, एक के अपोजिट तीन हो जाएगा, तो इसका आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा बी छः। निम्नलिखित में से किसे दस अप्रैल 2023 को मिनी रत्न श्रेणी एक का दर्जा मिला है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय सौर ऊर्जा निगम को। किसे मिला है? भारतीय सौर ऊर्जा निगम को। नेक्स्ट प्रश्न है पंद्रह एक्स क्यूब बाई फोर और बारह एक्स स्क्वायर बाई का लघुत्तम समापवर्त क्या होगा? चलिए इसे निकालते हैं। पंद्रह एक्स क्यूब बाई फोर को हम लिख सकते हैं तीन गुना पाँच गुना एक्स गुना एक्स गुना एक्स गुना बाई गुना बाई गुना बाई गुना बाई, इस तरह लिख सकते हैं। उसी तरह बारह एक्स स्क्वायर बाई स्क्वायर के लिख सकते हैं दो गुना, क्या लिख सकते हैं, दो गुना तीन, और एक्स कितने बार, तो दो बार, और बाई कितने बार, तो ये भी दो बार। इस तरह तोड़ने के बाद हमारा जो एलसीएम हो जाएगा वो हो जाएगा डी साठ x cube by five. Next है उस विकल्प आकृति का चयन करें जो दी गई आकृति में उसके भाग के रूप में सन्निहित है, घूर्णन की अनुमति नहीं है, तो इसका जो हमारे पास आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी।
निम्नलिखित देशों में कौन सा 2024 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी करेगा? आंसर हो जाएगा डी, फ्रांस। 2024 में कौन करेगा? तो फ्रांस करेगा। निम्नलिखित अभिव्यक्ति में किन चिन्हों को आपस में बदलने पर दी गई अभिव्यक्ति सटीक होगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी। एक पादप में जल के ऊपर चढ़ने के लिए सही शब्द है। एक पादप में जल के ऊपर चढ़ने के लिए सही शब्द है और इसका आंसर हो जाएगा सी, रस का आरोहण। रस का आरोहण। यदि ए अनुपात बी बराबर तीन बटा दो अनुपात सात बटा तीन है और बी अनुपात सी बराबर एक बटा पाँच अनुपात एक बटा सात है तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा? तो तीन बटा दो अनुपात सात बटा तीन है। अगर इसे हम क्या करेंगे तो दोनों को हम एलसीएम लेके क्या करेंगे, गुना कर देंगे तीन और दो के अति से, तो छः से, तो हमारे पास जो आ जाएगा नौ अनुपात एक चार। उसी तरह बी अनुपात सी को हम कर सकते हैं एक बटा पाँच अनुपात एक बटा सात को गुना सात पचे पैंतीस से, तो हमारे पास आ जाएगा सात अनुपात पाँच। उसके बाद उसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर जो निकल के आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, तो ए नौ अनुपात चौदह अनुपात दस। उस अक्षर समूह का चयन करें जो भिन्न हो, इसका आंसर हो जाएगा सी क्यू एल भिन्न है। किस तरह भिन्न है? एम और एन क्या है, एम और एन तेरह प्लस चौदह कितना हो जा रहा है सत्ताईस। के और पी ग्यारह प्लस सोलह कितना हो जा रहा है सत्ताईस। क्यू और एल कितना हो जा रहा है सत्रह प्लस बारह ये हो जा रहा है उनतीस। जी और टी सात प्लस बीस कितना हो रहा है सत्ताईस, यानी सब में सत्ताईस आ रहा है, इसमें उनतीस आ रहा है, तो भिन्न जो हो गया क्यू एल। विक्रेता बाजार ऐसी स्थिति है जहां, और इसका आंसर हो जाएगा बी, मांग पूर्ति से अधिक होती है। मांग पूर्ति से अधिक होती है। विक्रेता का बाजार वह बाजार है जिसे विक्रेताओं की तुलना में खरीदारों की संख्या अधिक होती है। फास्फोरस का कौन सा अयस्क नहीं है? आंसर हो जाएगा option D granite. Granite phosphorus का अयस्क नहीं है। फास्फोरस की सबसे अधिक मात्रा एपेटाइट में पाई जाती है। नेक्स्ट है अलग शब्द का चयन करें, अलग शब्द का, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो बी समृद्धि। समृद्धि एक धनात्मक शब्द है जबकि अन्य सभी जो है ऋणात्मक है, दरिद्रता, अभाव, कंगाली। पीएम मोदी ने जापान के किस शहर में राष्ट्रपति महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हिरोशिमा में। फराइजी आंदोलन की शुरुआत किसने की? इसका आंसर हो जाएगा ए हाजी शरीयतुल्लाह ने। हाजी शरीयतुल्लाह ने। नेक्स्ट प्रश्न है, 128 मीटर तथा 132 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां क्रमशः 42 किलोमीटर प्रति घंटा और 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समानांतर रेखाओं में विपरीत दिशा में चल रही है। उनके मिलने के समय से वे एक दूसरे को पार करेगी। उनके मिलने के समय से वे एक दूसरे से पार करेगी कितने सेकेंडों में? तो इसे सोल्व करना है।
विपरीत दिशा में ट्रेन सापेक्ष चाल हो जाएगा, जुड़ जाएगा, बयालीस प्लस तीस हो जाएगा और उसे पाँच बटा अठारह से हम भाग दे देंगे। अब दो ट्रेन एक दूसरे को पार करने में समय कितना लगेगा? तो एक सौ अट्ठाईस प्लस एक सौ बत्तीस अब बटा कितना हो जाएगा? ये बीस हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा दो सौ साठ बटा साठ बराबर तेरह सेकेंड। आंसर आ जाएगा डी। उस संख्या का चयन करें जो भिन्न है, किससे भिन्न है? आइए देखते हैं। तीन प्लस चार प्लस तीन प्लस सात बराबर कितना हो रहा है? सत्रह। इस सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन पंद्रह, अब पंद्रह और सात कितना हो जा रहा है? ये इक्कीस। पाँच चार नौ और पाँच तीन आठ, ये भी सत्रह हो रहा है। ये सात चार ग्यारह बारह, बारह पाँच सत्रह, यानी सब जोड़कर सत्रह हो रहा है, ये इक्कीस हो रहा है। तो आंसर हमारे पास हो जाएगा वो है बी। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंद्रह सौ दस ईस्वी में। कब किया था? पंद्रह सौ दस में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हेग में। स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हेग में है। दिए गए संख्या श्रृंखला में उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। निन्यानवे, बेरासी, तिरसठ, पचास, पैंतीस, उसके बाद क्या होगा? तो आइए देखते हैं किस तरह के ये अरेंज किया हुआ है। तो निन्यानवे को लिखा गया है कितना? तो सौ दस के स्क्वायर माइनस एक, बेरासी के लिखा गया नौ के स्क्वायर प्लस एक, तिरसठ को लिखा गया है आठ के स्क्वायर चौंसठ माइनस एक, यानी एक बार स्क्वायर करके एक में घटाया है एक, एक में जोड़ा है। पचास को लिखा गया सात के स्क्वायर प्लस एक, पैंतीस को कैसे लिखा गया है? तो छः के स्क्वायर माइनस एक, अगला क्या होगा? तो पाँच के स्क्वायर प्लस एक, यानी पचरे पच्चीस प्लस एक छब्बीस। आंसर हमारा हो जाएगा ए। कितना हो जाएगा? ए। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया ग्रहण की गई है, कहाँ से की गई है? तो आंसर है ऑप्शन बी दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ग्रहण किया गया है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान भी दक्षिण अफ्रीका से और राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन भी। दो संख्याओं के वर्गों के बीच का अंतर दो लाख छप्पन हजार है और संख्याओं का योग एक हज़ार है, तो संख्याएं कौन है? तो माना कि पहली संख्या ये है और दूसरी संख्या जो है वो है बी है, और ए प्लस बी जो हमारे पास है वो एक हज़ार है, पहला इक्वेशन। और दूसरा है A square minus B square बराबर दो लाख छप्पन हज़ार है, और इसे जब हम सोल्व करेंगे A square minus B square यानी एक बार जोड़ और एक बार घटाव करेंगे तो दो लाख छप्पन हज़ार हो जाएगा और ए प्लस बी बराबर कितना है तो एक हज़ार है, एक हज़ार तो ए माइनस बी बराबर हो जाएगा दो लाख छप्पन हज़ार, तो ए माइनस बी बराबर हमारे पास आ जाएगा कौन सा, तो ढाई सौ। ए माइनस बी बराबर ढाई सौ, ए प्लस बी बराबर एक हज़ार। इसे जब सोल्व कर दीजिएगा तो ए और बी का हमारे पास मान आ जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, छः सौ अट्ठाईस और तीन सौ बहत्तर। दिए गए विकल्पों में कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रारूप को पूरा करता है? आंसर हो जाएगा डी। किसने कहा था जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मेटरनिख ने। मेटरनिख ने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। नेपोलियन की वाटरलू पराजय के बाद मेटरनिख यूरोप की राजनीति का सर्वेसर्वा बन गया था। रूस में ड्यूमा क्या था? और इसका आंसर हो जाएगा ए, संसद। रूस के संसद को ड्यूमा कहा जाता है। निम्नलिखित शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करते हैं। आइए देखते हैं क्या हो सकता है। तो सही क्रम जो हो जाएगा वो हो जाएगा, सबसे पहले क्या होगा कि परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा, उसके बाद प्र, माने प्रवेश पत्र जारी होगा, उसके बाद उत्तर पुस्तिका मिलेगा, उसके बाद प्रश्न पत्र मिलेगा और उसके बाद जो होगा उत्तर लेखन होगा, यानी पांचवा होगा। तो आंसर हो जाएगा सी। निम्न में कौन सा हार्मोन अंडोत्सर्ग के लिए उत्तरदायी है? और इसका सही जवाब हो जाएगा D, luteinizing hormone. Luteinizing hormone. यदि एक गोले का व्यास दुगना कर दिया जाए तो उसका आयतन बढ़ जाएगा। इसका आंसर क्या होगा? अगर गोले का आयतन क्या है, चार बटा थ्री पाई आर क्यू. अन्य नए गोले का आयतन में जिसमें क्या कर रहा है कि व्यास दुगना कर दिया जा रहा है, यानी चार बटा थ्री पाई टू are के होल क्यू, तो ये हो जाएगा बत्तीस पाई आर क्यू बटा तीन। अब गोले के आयतन में वृद्धि है, इससे और इससे घटा देना, उसके बाद उसका परसेंटेज निकाल देना, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी, सात सौ परसेंट। दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या बताना है, इसमें से लुप्त संख्या कौन होगा? तो आइए देखते हैं कि बारह गुना चार प्लस तीन करेंगे तो हमारे पास आएगा इक्यावन, और इक्यावन गुना तीन प्लस छः करेंगे तो एक सौ उनसठ आएगा, यानी एक इक्यावन ये आया और एक उनसठ हमारे पास ये आया। उसी तरह नौ के करेंगे कि नौ गुना चार प्लस तीन बराबर उनचालीस आ रहा है ये, और उनचालीस गुना तीन प्लस छः करेंगे तो एक सौ तेईस आ रहा है ये। तो उसी तरह आठ गुना चार प्लस तीन करेंगे, आठ सौ बत्तीस तीन पैंतीस तो आ रहा है, लेकिन पैंतीस में भी अब क्या करना है तो हमें तीन से गुना करना है प्लस क्या करना है, छः को जोड़ना है, आंसर आ जाएगा एक सौ ग्यारह। सही जवाब हो जाएगा बी। ये था ज्ञान बिंदु के द्वारा निकाला गया बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।